गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? कक्षा नाइन्थ की गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे चैप्टर टू बहुपद। ठीक है बच्चों, इसके क्वेश्चन नंबर एक को हमने हल किया था। इसके सवाल जो मैंने होमवर्क के लिए दिए थे, आशा करते हैं आपसे बन गए होंगे। आप आ, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर, जो कि हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर दो टू पॉइंट टू प्रश्नावली का क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है कि निम्नलिखित बहुपदों में से प्रत्येक बहुपद के लिए पी ज़ीरो, पी वन और पी टू ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, तो इसमें हमें एक बार पी यक्स की जगह ये यहाँ पे इसके फोर पार्ट दिए हुए हैं, वन टू थ्री फोर। ठीक है, तो इसमें यक्स की जगह पे आपको एक बार पी ज़ीरो रखना है, एक बार वन रखना है और एक बार टू रखना है। ठीक, चलिए आइए हम इसके पहले पार्ट को लेके चल रहे हैं। पहला पार्ट है हमारा, पहला पार्ट बच्चों देखिए पी एक्स बराबर दिया हुआ है y square minus y plus one. ठीक, अब हमें पहले क्या ज्ञात करना है, पी ज़ीरो। पी ज़ीरो का ज्ञात करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, x बराबर ज़ीरो रखेंगे। जब x बराबर x की जगह पर हम ज़ीरो रखेंगे तो क्या आएगा, पी ज़ीरो। ठीक है, अब यहाँ पे सॉरी पी वाई दिया हुआ है, यहाँ पे क्वेश्चन में ही यहाँ पे मिस्टेक है, पी वाई। ठीक, तो यहाँ पे y की जगह पे हमने क्या रखा बच्चों, ज़ीरो रखा हो। ठीक, अब y की जगह हमने क्या रखा, ज़ीरो रखा, तब क्या होगा हमारे पास, पी ज़ीरो। अब पी ज़ीरो है तो यहाँ पे y की जगह ज़ीरो रखेंगे तो ज़ीरो का square minus zero plus one. ठीक, अब ज़ीरो का स्क्वायर क्या आ गया, zero minus zero plus one बराबर कितना आ गया, वन। ठीक है, तो पी ज़ीरो का मान हमारे पास क्या प्राप्त हो गया, वन प्राप्त हो गया। ठीक, इसी तरीके से क्या ज्ञात करना हमें, इसी तरीके से हमें ज्ञात करना है, y इक्वल टू वन रखेंगे तब हमें क्या ज्ञात करना है, पी वन। ठीक है, पी वन का मान भी ज्ञात करने के लिए लिखा हुआ है, तो जहाँ पे भी y है उसमें y की जगह पे हम क्या रख देंगे, y की जगह पे हम रख देंगे वन। वन का square minus one plus one. ठीक है, वन का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, one minus one plus one. ठीक है, अब वन में से वन गया ज़ीरो और प्लस वन यानी कितना आ जाएगा, वन। ठीक, समझ में आया बच्चों? तो इस तरीके से यहाँ पर P1 की वैल्यू कितनी प्राप्त हो गई, वन प्राप्त हो गई। अब इसी तरीके से हमें और ज्ञात करना है, P2 का मान ज्ञात करना है। तो जब हम y बराबर क्या रख देंगे, टू रख देंगे, तब हमारे पास क्या आ जाएगा, P2 प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पे y square minus y plus one, अब इसी पे इसी में y की जगह पे जब हम टू रखेंगे तो क्या आ जाएगा, दो का स्क्वायर माइनस दो प्लस वन। दो का स्क्वायर मतलब दो दूनी चार माइनस दो प्लस वन, चार में से दो गया दो प्लस वन बराबर कितना आ गया, तीन। तो इसका उत्तर आप चाहे तो अलग से लिख दीजिए।
अतः दिए गए बहुपद p y equal to y square minus y plus one के लिए पी ज़ीरो बराबर वन एवं पी वन बराबर वन तथा पी टू बराबर थ्री होगा। क्योंकि हमें इन्हीं का मान ज्ञात करना था ना बच्चों, पी ज़ीरो, पी वन और पी टू का मान ज्ञात करना था। समझ में आया ना क्या करना है? जो बहुपद दिया होगा उसमें, बहुपद जो दिया होगा उसमें हम एक बार ज़ीरो रखेंगे, एक बार वन रखेंगे और एक बार टू रखेंगे। जो मान आएगा वही हमारा आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर, इसका जो सेकंड वाला पार्ट है ये आपका होमवर्क हो गया, ठीक है। थर्ड पार्ट और फोर्थ पार्ट में से थर्ड पार्ट भी आपका, ये दो आपके होमवर्क है, सरल सा है। सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट ये आपके होमवर्क के लिए हैं, आप मुझे करके भेजिएगा। और चौथा जो है इसका पार्ट वो फिर से एक बार हम लोग देख लेते हैं। चलिए आइए देखते हैं इसको कैसे करेंगे। चौथा पार्ट हमारा क्या दिया हुआ है, पी एक्स बराबर एक्स माइनस वन और एक्स प्लस वन, ठीक। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए हमें क्या ज्ञात करना है, ये हमारा सवाल दिया हुआ है। तो तो यहाँ पे x बराबर एक बार ज़ीरो रखेंगे, ज़ीरो रखने पर, ठीक, अब ज़ीरो रखेंगे तो क्या आ जाएगा, पी ज़ीरो। अब पी ज़ीरो बराबर यहाँ पे x की जगह जहाँ जहाँ पे भी x दिख रहा है वहाँ पे हम क्या रखेंगे, ज़ीरो। तो ज़ीरो माइनस वन और ज़ीरो प्लस वन, ठीक है। अब बराबर क्या आ जाएगा, ज़ीरो माइनस वन, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस वन और ज़ीरो प्लस वन यानी वन हो जाएगा, ठीक। अब माइनस वन और वन का आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस वन प्राप्त होगा, ठीक है बच्चों। अब इसी तरीके से अब बच्चों x बराबर जो है ये जो दिया हुआ हमारे पास समीकरण बहुपद है, इसमें x बराबर क्या रखेंगे, वन रखने पर। अब वन रखने पर क्या मिलेगा हमें, पी वन, पी वन बराबर क्या आ जाएगा, वन माइनस, यहाँ देखिए यहाँ जहाँ जहाँ x है वहाँ पर हमें क्या मान रखना है, वन, तो वन माइनस वन और यहाँ पे वन प्लस वन, ठीक है। समझ में आ रहा है ना बच्चों, ठीक। अब चलिए यहाँ पे रखिए, तो वन में से वन गया ज़ीरो और वन प्लस वन कितना हो गया, टू, तो ज़ीरो का गुणा टू से होगा तो क्या आएगा, ज़ीरो, ठीक है। तो हमारे पास पी वन की वैल्यू कितनी आ गई, ज़ीरो, पी ज़ीरो की वैल्यू हमारी कितनी आई थी, माइनस वन। अब यहाँ पे देखिए इसका तीसरा वाला भाग भी देख लीजिए, क्या x बराबर दो रखने पर, ठीक है।
पी एक्स में, यहाँ पे भी लिख दीजिए पी एक्स में, ठीक है, एक्स बराबर वन रखा था हमने, अब एक्स बराबर दो रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए दो रखा हमने, कहाँ कहाँ, एक्स के स्थान पर, तो पी टू आ गया, पी टू बराबर क्या आ जाएगा, टू माइनस वन और यहाँ पे टू प्लस वन, ठीक है। अब two minus one two plus one यानी कितना हो गया, दो में से एक गया एक, और दो और एक कितना हो गया तीन, तो एक का गुणा तीन से होगा तीन एक कम तीन, ठीक। अब इस तरीके से बच्चों ध्यान दो कि यहाँ पर हमारे पास जो है वो पी ज़ीरो, पी वन और पी टू का मान जो है वो हमें प्राप्त हो गया है। उत्तर आप अलग से लिख दीजिएगा। आता है समझ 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 में आ रहा है ना बच्चों? अतः दिए गए बहुपद पी एक्स बराबर x minus one x plus one के लिए पी ज़ीरो बराबर माइनस वन, पी वन बराबर वन तथा पी टू बराबर थ्री होगा, ठीक है। माइनस वन और ये पी वन बराबर क्या है, ज़ीरो, सॉरी ज़ीरो, और ये पी टू बराबर थ्री होगा, ठीक। ये हो गया हमारा आंसर, ठीक। समझ में भी आया ना बच्चों क्या करना है आपको, जो बहुपद दिया होगा उसमें एक बार ज़ीरो रखेंगे, एक बार वन रखेंगे और एक बार टू रखेंगे, इस तरीके से मान प्राप्त होगा। तो इसका सेकंड ऑप्शन और थर्ड वाला ऑप्शन जो है वो आपका होमवर्क है, ठीक है। तीसरा, दूसरा और तीसरा पार्ट आपका होमवर्क है, पहला और चौथा मैंने बता दिया है, आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हेलो, हाँ बच्चों, चलिए ये क्वेश्चन नंबर तीन जो है वो हमारा कह रहा है सत्यापित कीजिए कि दिखाए गए मान निम्नलिखित स्थितियों में संगत बहुपद के शून्यक हैं, ठीक है। तो हमें ये बताना है कि जो दिए गए मान हैं, जैसे x का मान ये दिया हुआ है, ठीक है, और हमारे पास ये बहुपद दिया हुआ है, तो ये बताना है हमें कि जो दिया गया मान है वो बहुपद का शून्यक है कि नहीं। तो शून्यक के लिए हमें पता है कि जो दिया गया मान अगर हम उस बहुपद में रखते हैं, ठीक है, तब वो अगर उस बहुपद का मान शून्य प्राप्त होता है तो जो दिया गया मान है वह बहुपद का शून्यक होगा। अगर वह मान हम शून्य बहुपद में रखेंगे, शून्य प्राप्त हुआ तो शून्यक है, अगर नहीं प्राप्त होगा तो शून्यक नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए आइए हम पहला इसका पार्ट लेके चल रहे हैं। पहला पार्ट दिया हुआ है इसका पी एक्स बराबर थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है, थ्री एक्स प्लस वन दिया हुआ है, तो थ्री एक्स प्लस वन और एक्स बराबर minus one upon three, x का मान ये दिया हुआ है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, पी एक्स बराबर थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है, में एक्स बराबर माइनस वन अपान थ्री रखने पर, ठीक है। अब हम इसमें one minus one upon three अगर हम रखेंगे तो क्या मिलेगा हमारे पास, p minus one upon three. समझ में आ रहा है? जहाँ पर x दिया हुआ है वहाँ पर हमने माइनस वन अपान थ्री रख दिया है, तो थ्री और फिर x की जगह क्या रखेंगे, माइनस वन अपान थ्री और यहाँ प्लस वन, ठीक है। समझ में आ रहा है ना बच्चों? हमने x की जगह पर केवल x का मान जो दिया है माइनस वन अपान थ्री वही रखा है। अब ये इसका तीन से तीन कट जाएगा, ठीक, क्या बचा, minus one plus one, minus one और प्लस वन क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो गया। यानी p minus one upon three का मान हमें जो है क्या प्राप्त हो रहा है, ज़ीरो। यानी x equal to minus one upon three रखने पर बहुपद पी एक्स बराबर क्या प्राप्त हो रहा है, शून्य प्राप्त हो रहा है। तो निश्चित रूप से यह शून्य प्राप्त हो जा रहा है, इसलिए इसका यह शून्यक होगा। तो चूंकि p minus one upon three बराबर शून्य, इसलिए x बराबर माइनस वन अपान थ्री बहुपद पी एक्स का एक शून्यक होगा, ठीक है। ये हमने सत्यापित कर दिया कि ये इसका शून्यक है। अब इसी तरीके से देखिए इसके कई पार्ट दिए हुए हैं। सेकंड पार्ट जो है वो आप आ, आपका होमवर्क है। पी एक्स बराबर दिया है फाइव एक्स माइनस पाई और एक्स की वैल्यू दी हुई है, ठीक है। थर्ड पार्ट जो है वो चलिए हम देखते हैं इसका क्वेश्चन थर्ड जो है कैसे करेंगे। आइए क्वेश्चन नंबर देखिए, इसका थर्ड पार्ट है पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। और x के यहाँ पर हमारे पास दो मान दिए हुए हैं, एक बार वन दिया हुआ है और x की जगह x equal to minus one भी दिया हुआ है, ठीक है बच्चों। तो हमें ये x के मान रखने हैं पी एक्स पे। अगर पी एक्स पे रखने पर ये मान उस बहुपद का मान ज़ीरो आ जा रहा है तो वह यह ये मान जो है बहुपद के शून्यक होंगे। अगर मान ज़ीरो नहीं आ रहा है तो ये बहुपद के शून्यक नहीं होंगे। चलिए आइए देखते हैं इसके तीसरे पार्ट में क्या होता है। तो पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस वन में एक्स बराबर वन रखने पर सबसे पहले हम वन रख के देखते हैं, ठीक है। अब वन रखा हमने तो क्या आ गया, P one, x square minus one दिया है तो एक्स स्क्वायर की जगह पे एक्स की जगह क्या रखा, वन, तो वन का स्क्वायर माइनस वन। अब वन का स्क्वायर माइनस वन बराबर क्या आ गया, one minus one, one minus one बराबर क्या आ गया, ज़ीरो। यानी पी वन बराबर क्या प्राप्त हो गया, ज़ीरो प्राप्त हो गया, ठीक है। ये हमारा पहला पॉइंट ज़ीरो प्राप्त हो गया, तो उसका मतलब ये हो गया कि x इक्वल टू वन जो है वह पी एक्स का शून्यक होगा। अब हम माइनस वन भी रख के देख लेते हैं, तो पी एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस वन में एक्स बराबर माइनस वन रखने पर, ठीक है। तो क्या रख रखेंगे तो क्या आएगा, पी वन माइनस वन बराबर आ जाएगा, यहाँ माइनस का चिन्ह लगाइएगा बच्चों, पी माइनस वन बराबर हो जाएगा माइनस वन का square minus one, minus one का स्क्वायर बराबर क्या आ गया, वन माइनस वन, तो एक में एक गया कितना आ गया, ज़ीरो, यानी इसमें भी पी माइनस वन बराबर कितना आ गया, ज़ीरो। यहाँ देखिए पी वन बराबर भी ज़ीरो आ गया है और पी माइनस वन भी ज़ीरो आ गया है। चूँकि पी वन बराबर भी ज़ीरो है और पी व पी माइनस वन बराबर भी है ज़ीरो, इसलिए x equal to one comma minus one बहुपद पी एक्स के शून्यक होंगे होंगे। ठीक है, ये दोनों जो है बहुपद के शून्यक होंगे। समझ में आया ना बच्चों, क्यों होंगे? इनका मान जो है हमने बहुपद पे रखा और हल किया, अगर उस बहुपद का मान जो है ज़ीरो प्राप्त हो रहा है तो वह जो है बहुपद के शून्यक होंगे। ठीक है, चलिए अब इसका थर्ड के बाद फोर्थ पार्ट जो है, फोर्थ पार्ट जो है वो भी सरल सा है, वो आप करिएगा। आइए देखते हैं आगे का पार्ट। बच्चों चौथा पार्ट दिया हुआ है इसका, पी एक्स बराबर x plus one, x minus two और एक्स के दो मान दिए हुए हैं। इसको भी आप इसी में रख के देखिएगा, अगर पी एक्स बराबर ज़ीरो आ जा रहा है, ठीक है, तो वह ये मान बहुपद के शून्यक होंगे, और अगर ज़ीरो नहीं आएगा तो शून्यक नहीं होंगे। ठीक है, इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर, ये आपका होमवर्क हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी यहाँ पे x की जगह ज़ीरो रखेंगे, इसको मैं हिंट कर दे रही हूँ, ज़ीरो रखेंगे तो ज़ीरो का स्क्वायर आएगा, ज़ीरो का स्क्वायर बराबर ज़ीरो, यानी पी ज़ीरो बराबर ज़ीरो प्राप्त हो रहा है, इसका मतलब x इक्वल टू ज़ीरो जो है इसका शून्यक होगा। ठीक है, तो ये भी आपका होमवर्क हो गया, ये भी आप लिख करके मुझे बताइएगा। अब क्वेश्चन नंबर छः की ओर चल रहे हैं हम, ये मैं आपको बता रही हूँ कैसे करना है इसको। पी एक्स बराबर दिया हुआ है एल एक्स प्लस एम और एक्स की वैल्यू दी हुई है माइनस एम अपान एल। ठीक है, तो यहाँ इसको जब हल करेंगे तो सबसे पहले लिखेंगे पी एक्स बराबर क्या दिया हुआ है, एल एक्स प्लस एम। ठीक है, में एक्स बराबर माइनस एम अपान एल रखने पर। सब सारे प्रश्न करने हल करने का मेथड जो है इसी तरीके से है, ऐसे ही लिखना है। यहाँ पी एक्स लिखना है, फिर जो मान दिया है वो रखने पर लिखेंगे। इसके बाद जब मान रखेंगे तो यहाँ पे P minus M upon L. ठीक है, अब यहाँ पे x की जगह क्या रखना है हमें, माइनस एम अपान एल, ठीक, प्लस plus m, ठीक है। अब यहाँ एल से एल कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, minus m plus m, minus m plus m आपस में कट जाएगा, क्या बचे बचेगा हमारे पास बच्चों, ज़ीरो या शून्य। अब चूंकि p minus m upon L का मान कितना प्राप्त हो जा रहा है, ज़ीरो। कब, जब हमने x बराबर माइनस एम अपान एल रखा है। चूँकि अब यहाँ पे लिखेंगे चूँकि माइनस एम अपान एल बराबर ज़ीरो है, इसलिए x बराबर माइनस एम अपान एल बहुपद पी एक्स बराबर M L x plus M का शून्यक होगा, शून्यक होगा, ठीक है। क्यों होगा, क्योंकि इसका मान रखने पर हमारे दिया गया बहुपद जो है का हल जो करने पर हमें शून्य प्राप्त हो जा रहा है, इसलिए जो ये x का मान है वो उसका जो है शून्यक होगा, ठीक है। समझ में आया। अब इसके बाद हम आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं। देखिए बच, देखो बच्चों, इसका सातवां क्वेश्चन दिया है पी एक्स बराबर three x square minus one, ठीक, और यहाँ एक्स के दो मान दिए हुए हैं, ये हमें बताना है कि ये जो है शून्यक है कि नहीं है। तो इसको करने का तरीका वही रहेगा, पी एक्स बराबर three x square minus one में एक्स बराबर, पहले हम पहला वाला मान रख के देख लेते हैं, minus one upon root three रखने पर, ठीक है। अब रख के देखते हैं क्या प्राप्त हो रहा है हमें। तो p और यहाँ पे x की जगह क्या रखेंगे, minus one upon root three बराबर, तो थ्री और यहाँ पे minus one upon root three का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, तो बराबर हो जाएगा थ्री और यहाँ रूट थ्री का स्क्वायर जो चूँकि करेंगे तो क्या प्राप्त होगा, रूट थ्री गुणे रूट थ्री बराबर प्राप्त हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो यहाँ माइनस वन अपान थ्री आएगा, ठीक है, तो माइनस का भी स्क्वायर करेंगे तो वन अपान थ्री आ जाएगा, टोटल आ जाएगा यहाँ पे वन अपान थ्री, ठीक। अब अगर यहाँ पे वन अपान कर दिया जाए माइनस माइनस तो क्या आ जाएगा वन अपान थ्री, ठीक, समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ पे आ गया one upon three minus one, तीन से तीन कट जाएगा, वन माइनस वन, ठीक, वन माइनस वन बराबर क्या आ गया हमारा ज़ीरो। यानी यहाँ पर हम जब x का मान minus one upon root three रख रहे थे तो इसका मान क्या प्राप्त हो गया हमारे पास, ज़ीरो। इसका मतलब हो गया कि ये वाला मान इसका शून्यक होगा। अब दूसरे वाले मान के लिए को लेकर भी देख लेते क्या होगा। तो पी एक्स बराबर three x square minus one में x बराबर टू अपान रूट थ्री रखने पर, ठीक है। अब यहाँ पे ये रखेंगे, देखते हैं क्या मान प्राप्त होता है हमें। तो p two upon root three बराबर थ्री एक्स की जगह जगह क्या रखेंगे? टू अपान रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन। तो थ्री और ये टू का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा? फोर, ठीक? और ये रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा? थ्री। तो अब यहाँ थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, four minus one, four minus one बराबर क्या आ गया? थ्री। अब थ्री आ रहा है, यहाँ ध्यान दीजिए बच्चों, यहाँ पे ज़ीरो प्राप्त नहीं हो रहा हमें, तो क्या थ्री बराबर है? ये does not equal to zero है, तो इस इसका मतलब क्या हुआ? पी यहाँ पे टू अपान रूट थ्री बराबर नहीं है ज़ीरो की। तो अब इसके लिए क्या होगा कि ये जो पहला वाला था इसके लिए आप लिख दीजिएगा कि अतः x बराबर minus one upon root three बहुपद पी एक्स बराबर three x square minus one का शून्यक होगा। ठीक है, पहला वाला तो होगा, लेकिन यहाँ पे zero does not equal to zero आ रहा है, तो इसके लिए क्या लिखेंगे? अतः x बराबर टू अपान रूट थ्री दिए गए बहुपद पी एक्स बराबर three x square minus one का शून्यक नहीं होगा, नहीं होगा। ठीक है, समझ में आया कि क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसका मान रखने पर हमारा बहुपद का मान जो है शून्य प्राप्त नहीं हो रहा है, इसलिए ये शून्यक नहीं होगा। ठीक है बच्चों, इसका क्वेश्चन नंबर जो है आठवां क्वेश्चन जो है वो आपका होमवर्क है, तो आप लोग इसको करिएगा। आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। आप ये जो बचे हुए जो पार्ट थे वो होमवर्क है, वो करके मुझे भेजिएगा। धन्यवाद बच्चों, आगे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।